नमस्कार सिक्षक सातियों आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है तो सातियों आज की हमारी जो चर्चा का विशय है जो जानकारी देनी है हमें आपको वह है हमारा मानफ संपता पोर्टल पर एक नया अपडेट आया है एरियर के समद्ध में और यह हम सभी सिक्षकों को जानना बहुत जरूरी है तो क्या अप्डेट आया है वे इसी के बारे हम आज की वीडियो में बात करेंगे तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्रायब नहें किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले है। वीडियो को बनाए अप डिया हमारा ये आपको पताईए जब हमारा वेतन किसी कारण बस रुक जाता है तो फिर वह वेतन एरियर के रूप में निकलता है हमारी धनराशी हमें एरियर के रूप में प्राप्त होती है उसके लिए अभी online कोई process नहीं था अब क्या हुआ है कि आप केबल online process कर दिया है आपको एरियर के लिए कहीं भी जाने की आवश्यक्ता नहीं है नहीं बी आर्सी पर नहीं बी एसे office में आप अपने ही मानव संपता की अपनी ID पासवर्ट से अपने ही द्वारा ये कर पाएंगे और किस प्रकार करेंगे वही हम आज की वीडियो में आपको बताएंगे तो साथ ही हो जैसे कि आपको दिख रहा है ये मानव संपता का portal हमारा खुला हुआ है और आप सभी को इसमें login करना आता होगा तो login करने के बाद हम आगे की परिक्रिया आपको समझाते है तो login करने के बाद हमारा ये वाला page खुलता है साथियो उसमें क्या है आपका नाम वगरे लिखा होता है तो अब हमें इसमें किस option पर जाने थे कि यहां पर हमारे जो option दिये हैं उपर journal leave module, transfer module, acr, apar, payroll और service book दिये हुए है तो हमें जिस option पर किलिक करना है वो है हमारा journal तो हमें जर्णल वाले option पर किलिक करेंगे तो जब हम journal वाले option पर किलिक करेंगे तो उसके बाद हमारा ये वाले option खुल कराएंगे जिसमें हमारा लिखा हुआ है update password, contact detail, update reporting officer और जो option है और सबसे नया जो option आया वह आया है online request इसी option के द्वारा हमारा area के लिए हमारा application भरी जाएगी तो आपको इसी option पर ध्यान देना है सबसे पहले जन्रल पर क्लिक करना है और जन्रल पर सबसे नीचे online request वाले option पर क्लिक करना है उसके बाद जब आप online request वाले option पर क्लिक करेंगे तो आपके पास देखें यहाँ पर area वाला एक option और आजाएगा यहाँ पर side में ही जब online पर क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर side में क्या हो जाएगा area वाले option और आजाएगा फिर आपको area वाले इस वाले option पर भ apply कीजिए और अगर आपने apply कर दिया है तो फिर उसकी जो रिक्वेस्ट जैसे हम छुट्टी के लिए apply करते हैं तो उसकी रिक्वेस्ट जो है जब एप्रूव हो जाती है वह आप यहाँ पर स्टेटस चेक कीजिए और नीचे यहाँ पर उसका इस्टेटस भी चेक कर सकते हैं हमें कब तक मिल जाएगा और जब यहाँ पर आप सबसे पहले तो आपको apply पर कलिक करना तो जब आप,apply area पर कलिक करेंगे तो हमारे सामने एक forum खुल के आ जाएगा जो में भरना है, तो साथी हो जब आप apply area वाले option पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार area request form खुल कर आ जाएगा तो हमें यही form बरना है और हमें कहीं भी कोई चक्कर लगाने की कोई जरूरत नहीं है यह form किस तरीके से बरना है यह हम आपको बता देते हैं सबसे पहले application type में आ जाएगा area यहाँ पर कुछ नहीं करना ऐसी रहना है उसके बाद यहाँ पर एक drop down menu दे रखा है आपको इस पर किलिक करना है और जब हम इस पर किलिक करेंगे तो हमारा area किस कारण का है वो यहाँ पर आ जाएगा तो यहाँ पर option दिये हुए होंगे सारे हम यहाँ पर किलिक कर लेते हैं इस वाले option पर तो हमारा जो देखें यहाँ पर आ गए हैं खुलकर बहाली court order डिये area increment area leave area pay fixation on promotion pay cut selection grade salary area new appointment या अधर या bonus area कितने सारे option है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारा option है जिस भी कारण से आपका area बन रहा है मानले जिए आपकी salary cut हो गई है और दुबारा से वह हो रही है तो आप इस वाले option को किलिक कीजिए और यहाँ पर उस से जरूरी जो which area is applied यह area किस order number के through applied किया गया मानला आपने लंबन होकर बहाली हुआ है तो जो बहाली वाला जो आपका आदेश होगा वो यहाँ पर डाला जाएगा और if any और यह जरूरी नहीं है डाला जाए यह आपकी मर्जिए डाल भी सकते है नहीं भी order की date डाल लिए है यहाँ पर area period period कब से लेके कब तक का आपका area है दस दिन का है बारा दिन का है दो महीने का वो डालना है रिपोर्टिंग ऑफिशर और जैसे कि हम चुट्टी में रिपोर्टिंग ऑफिशर बनाते हैं अपने खंड सिक्षा दिकारी महोदय को वैसे यहाँ पर उन्हें रिपोर्टिंग ऑ आपको किलिक कर देना है इस वाले option पर right का निसान लगा देना इस box में और यहाँ पर submit वाले बटन पर किलिक कर देना है और आपका area form जो है वो खंड सिक्षा दिकारी महोदय के पास चला जाएगा और आपको इसके बाद कुछ करने की जरूरत नहीं है अगर आपका बहाली आदेश या जो भी आदेश के अंतरगत आपका area निकलना है वो आपके खाते में आ जाएगा तो इस परकार यह हमारी वीडियो है आज की हमारी area से संबंद यह नए अपडेट आया था जो हमने आपको जानकारी दे दिया उम्मीद करते हैं वीडियो आपके अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना सेर कर देना और अगर कोई डाउट है तो हमें कमेंट करना हम उसे सौल करने का प्रियास करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना आज की वीडियो यहीं कतम होती है दोस्तों धन्यवाद